Hi everyone, so GOC हमने पढ़ लिया और GOC के हमने PYQs भी कर लिए, तो अभी बारी आ चुकी है all possible questions for NEET 2022। तो इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं ऑल इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस या possible questions of GOC for NEET 2022। बेटा अगर आपको इन सबके एनोटेशंस भी चाहिए, रिपोजिटरी के लिए रखना चाहिए आपको, क्योंकि हो सकता है कोई सवाल आपको अभी समझ में आ जाए और फिर आप एक हफ्ते बाद उसको देखोगे और वो आप भूल जाओ explanation. So join the channel NEET Question Bank, है ना, सब्सक्राइब करके रखो इसे। और एक Telegram Channel है NEET Question Bank के नाम से, वो भी बेटा ज्वाइन कर लो। इसके अलावा T dot M E Anand Mani zero zero one is the Telegram channel, जहां आपको सारी इन्फॉर्मेशन, सारी खबरें मिलती रहती हैं, क्या हो रहा है, क्या चल रहा है दुनिया में, रणबीर ने आलिया से शादी की या नहीं की, तो सारी खबरें आपको मिल जाएंगी। T dot M E Anand Mani zero zero one, मजाक था ये। बेटा आप लोगों के जीवन के लिए जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, अगर आप एक NEET के एस्पिरेंट हो तो आपके ज़िंदगी के लिए जो जानने वाली खबरें हैं वो आपको इस चैनल पे मिल जाएंगी, पढ़ाई के सारे डॉक्यूमेंट्स। और GOC चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है अपने डॉक्टर आनंद मनी चैनल पर, और इसको कंप्लीट करने के बाद आपको जो एनोटेशंस हैं वो बेटा इसी टेलीग्राम पर अवेलेबल है। तभी मैंने बोला कि सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ मिल जाएंगे, तो ज्वाइन द Telegram Channel. और अब शुरुआत करते हैं हमारे ऑल पॉसिबल क्वेश्चंस की। करें, चलो लेट्स बिगिन। सो मैं खुद को थोड़ा छोटा कर लूँ, सवाल बड़ा होना चाहिए, हम छोटे। So the descending order of stability of the carbonium ions, दिख रहा है? थोड़ा जूम कर दूं, अभी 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 क्लियर हो गया होगा। चलो इतना जूम सही है। So the descending order of stability of carbonium ions, ये कार्बोनियम आयंस मतलब कार्बोकेटायन, इनकी स्टेबिलिटी का डिसेंडिंग ऑर्डर बताना है। देखो पहला वाला तो सिंपल सिंपल बेंजाइल है, first one is straight benzyl, सीधा सा ये बेंजाइल कार्बोकेटायन है, सी एच टू पॉजिटिव। दूसरा वाला बेटा सेकेंड वन is benzyl तो है, लेकिन बेंजाइल के पैरा पोजीशन पर क्या लगा हुआ है, ओ सी एच थ्री। तीसरे वाले में बेटा बेंजाइल के पैरा पोजीशन पर नाइट्रो लगा हुआ है, और चौथे वाले में बच्चे बेंजाइल के पैरा पोजीशन पर सी एच थ्री लगा हुआ है। ठीक है, अब हमें बताना है इनका स्टेबिलिटी ऑर्डर। देखो बेंजाइल तो सब में कॉमन है, बातें समझना कैसे चेक करते हैं, बेंजाइल तो सब में है, इसका मतलब जो फर्क पड़ रहा है वो उस पर लगे हुए ग्रुप का फर्क पड़ रहा है। तो हमें ये सोचना होता है कि जो ग्रुप जुड़ा हुआ है पैरा पोजीशन पर या किसी भी पोजीशन पर, उसका इफेक्ट क्या है। तो बेटा देखो पहले वाले में तो कोई ग्रुप ही नहीं है, तो पहले वाले में तो कोई इफेक्ट ही नहीं है।
Second one is O C H three जो कि लगाता है आपके पास plus M. Third one is nitro जो लगाता है minus M. Fourth one is C H three जो लगाता है प्लस एच, हाइपर कॉन्जुगेशन। अब आपको पता है plus M plus H plus I carbocation की स्टेबिलिटी को बढ़ाते हैं, तो ये बढ़ा रहा है, ये बढ़ा रहा है, बट माइनस एम घटा रहा है, ठीक है। अब प्लस एम ज्यादा बढ़ाता है या प्लस एच, तो we know कि मेसोमेरिक इफेक्ट ज्यादा इफेक्टिव है, तो बेटा सबसे ज्यादा यहाँ पर स्टेबल है सेकंड, सेकंड के बाद फोर्थ, फोर्थ के बाद फर्स्ट और फर्स्ट के बाद थर्ड, क्योंकि थर्ड में स्टेबिलिटी घट चुकी है, थर्ड में माइनस एम है और माइनस एम स्टेबिलिटी को घटा देता है। तो second, fourth, first and third, कोई option? Second, fourth, first and third. मुझे कोई आंसर क्यों नहीं दिख रहा? मुझे O C H three, O C H three था ना ये पैरा पर, मुझे यहाँ पे कोई आंसर क्यों नहीं दिख रहा? थर्ड सबसे एंड में आएगा। अच्छा यहाँ पे फोर्थ और सेकंड दिया हुआ है, क्या हमने फोर्थ और सेकंड में कुछ गड़बड़ की? भाई फोर्थ में प्लस एच है, सेकंड में प्लस एम है, नहीं गड़बड़ तो कुछ नहीं है, प्लस एच ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगा, प्लस एम। बेटा this is the correct order, आप इसको याद रखो, ऑप्शंस छोड़ दो आप। नेक्स्ट, अरेंज दी कार्बनायंस, इन कार्बनायंस को हमें अरेंज करना है। तो first one is C minus पे लगा हुआ है बेटा सी एच थ्री, और, और क्या लगा हुआ है, सी एच थ्री होगा ये, और ये भी सी एच थ्री होगा, तीन बार लगा होगा। फिर सी माइनस पे लगे हुए हैं तीन क्लोरीन, ओके। फिर सी माइनस पे लगा हुआ है एक तरफ हाइड्रोजन, एक तरफ सी एच थ्री, दो तरफ सी एच थ्री, और फिर है बेंजाइल। तो भाई यहाँ पे बेंजाइल तो होता ही है स्टेबल, बेंजाइल तो रेजोनेंस में, बेंजाइल तो रेजोनेंस में, तो बेंजाइल तो बहुत ज़्यादा स्टेबल है। अब ये थ्री डिग्री है, थ्री डिग्री बेटा स्टेबल होता नहीं है, और ये टू डिग्री है, टू डिग्री भी स्टेबल नहीं होता है, तो टू डिग्री और थ्री डिग्री तो आ जाएंगे एंड में। अब बचता है बेंजाइल और क्लोरीन। तो बेटा देखो क्लोरीन के पास ना वैकेंट ऑर्बिटल है, और इस वैकेंट ऑर्बिटल में डायरेक्ट बैक बॉन्डिंग हो जाएगी, डायरेक्ट बैक बॉन्डिंग हो जाएगी, तो this is highly stable, back bonding से हाईली स्टेबल। तो भाई सबसे पहले आ जाएगा C C L three minus और उसके बाद आ जाएगा मेरे पास बेंजाइल। तो मेरा आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर थ्री। क्लियर है? Next, indicate relative stability of contributing structures, मतलब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स है, इनकी रिलेटिव स्टेबिलिटी बतानी है। देखो पहले वाले में कोई चार्ज है? नहीं। दूसरे वाले में भी कोई चार्ज नहीं है, और तीसरे वाले में चार्ज है, तो ये न्यूट्रल, ये भी न्यूट्रल और ये चार्ज। तो हमेशा ध्यान रखना कि अगर आपको रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स की स्टेबिलिटी शॉर्ट में बता दूं मैं, वैसे तो डिटेल में आपने रेजोनेंस पढ़ ही लिया है GOC के lecture में, आप एक रूल याद कर लो, rule to find stability of resonating structures RS। बेटा रूल मैंने ट्रिक बनाई हुई है, N O B C, no B C, ये ट्रिक है N O B C। N से न्यूट्रल, न्यूट्रल सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, ओ से ऑक्टेट कंप्लीट, न्यूट्रल के बाद आपको क्या चेक करना है कि ऑक्टेट कंप्लीट है कि नहीं। बी से बॉन्ड्स आर मोर, जिसमें नंबर ऑफ बॉन्ड्स ज्यादा है वो ज्यादा स्टेबल होगा। इसके बाद सी से चार्जेस आर लेस, जितने कम चार्जेस होंगे वो ज्यादा स्टेबल होगा। तो हमारा रूल क्या है, नो बी सी। दिमाग मत लगाओ, सिर्फ ये रूल लगाओ। तो न्यूट्रल वाला हमेशा ज्यादा स्टेबल है चार्ज से। तो फर्स्ट एंड सेकंड में अब हम चेक करेंगे ऑक्टेट। तो फर्स्ट में क्या सबके ऑक्टेट कंप्लीट है? कार्बन का complete, carbon complete, carbon oxygen hydrogen, भाई फर्स्ट में सबका ऑक्टेट कंप्लीट है। सेकंड में सी एच टू पे सिंगल बॉन्ड दिया हुआ है और ऑक्सीजन का भी ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। सेकंड में कुछ गड़बड़ है, सेकंड में ना चार्ज होना चाहिए, सेकंड में से चार्ज मिसिंग है क्योंकि ऐसे तो ऑक्टेट पूरा नहीं हो रहा है। तो सेकंड में क्या हो रहा होगा बेटा कि ऑक्सीजन पे आ रहा होगा नेगेटिव और कार्बन पे पॉजिटिव। तो सेकंड स्ट्रक्चर में यहाँ कुछ गड़बड़ लग रही है मुझे, तो ये है मेरा सेकंड स्ट्रक्चर। तो ये भी चार्ज्ड है क्योंकि बिना चार्ज के तो ये गलत हो रहा था। तो फर्स्ट हो गया सबसे ज्यादा स्टेबल क्योंकि वो न्यूट्रल है। अब सेकंड थर्ड में ऑक्टेट चेक करो बेटा, सेकंड में ऑक्टेट कंप्लीट है क्योंकि ऑक्सीजन पे नेगेटिव है, कार्बन पे पॉजिटिव है। यहाँ तीसरे वाले में ऑक्सीजन पे पॉजिटिव है तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होगा, नहीं भाई तीसरे में इसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट है और सेकंड में इसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। मतलब ऑक्टेट वाला रूल तो हमारे समस्या को सॉल्व नहीं कर पा रहा और नंबर ऑफ बॉन्ड्स वाला भी नहीं कर पा रहा, बॉन्ड्स बराबर है। अब जो NOBC के बाद पांचवा रूल ये आता है वो यूनिवर्सल रूल है, वो केवल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स का रूल नहीं है, वो पूरे ऑर्गेनिक का है कि minus charge on negative and plus charge on positive is highly stable. तो माइनस चार्ज ऑक्सीजन पे और प्लस चार्ज कार्बन पे ज्यादा स्टेबल होगा। तो first second and third is the answer, मतलब option number two. Clear? Next, in the following carbocation out of HCH3 which one will migrate to positively charge? मतलब कार्बोकेटाइन की शिफ्टिंग करा के देखो कि किसके कहाँ होगा कार्बोकेटाइन शिफ्ट, किस तरह होगा। देखो सबसे पहले तो हाइड्राइड शिफ्ट ही प्रेफरेबल होता है, और ये शिफ्ट भी किस तरफ होगा, लेफ्ट की तरफ, क्योंकि याद करो मैंने आपको बताया था कि अगर कार्बोकैटायन यहाँ आ गया ना इस जगह पे हाइड्राइड शिफ्टिंग होके, तो बैक बॉन्डिंग हो जाएगी, और बैक बॉन्डिंग से जो कार्बोकैटायन स्टेबल हो जाते हैं ना वो हाईली स्टेबल होते हैं। अगर कार्बोकैटायन के तुरंत पास में कोई ऐसा ग्रुप लगा हुआ है which can donate the lone pair, तो कार्बोकैटायन इज हाईली स्टेबल, तो H शिफ्ट होगा C2 वाला, C2 वाला H शिफ्ट होगा। क्लियर है? क्लियर है? C2 वाला H बेटा शिफ्ट होगा यहाँ पर, राइट। चलो वेरी गुड। चलो अगला सवाल। सो, अगला सवाल क्या है हमारे पास, observe the effect carefully and predict the nature of it. तो हमें बताना है ये कौन सा इफेक्ट है। देखो इसमें क्या हो रहा है, कंप्लीट शिफ्टिंग हो रही है बेटा पाई इलेक्ट्रॉन्स की, कंप्लीटली पाई इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहे हैं। तो आपने चार इफेक्ट पढ़े होंगे, जल्दी से रिकॉल कर लेते हैं। पहला होता है इंडक्टिव इफेक्ट। इंडक्टिव इफेक्ट में पार्शियल डिस्प्लेसमेंट होता है, कंप्लीट नहीं, पार्शियल डिस्प्लेसमेंट किसका, किसका, सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स का। बहुत ज़रूरी है सारे इफेक्ट्स के डिफरेंसेस को जानना। एक बार क्लास में मैंने चारों इफेक्ट पढ़ा दिए और 50% जनता ऐसी थी जो लास्ट में बोले कि इफेक्ट तो हम समझ गए यहाँ ये हो रहा है, लेकिन वो उसको डिस्क्राइब ही नहीं कर पा रहे कि किस में सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स किस में पाई इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि हम इस चीज़ पे कभी गौर ही नहीं करते हैं। तो आप ध्यान देना कि इंडक्टिव इफेक्ट में पार्शियल डिस्प्लेसमेंट है सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स का। बेटा रेजोनेंस में मतलब मेसोमेरिक इफेक्ट में डीलोकलाइजेशन होता है, डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स बेटा। और हाइपर कॉन्जुगेशन में दोनों तरह के इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हैं, ये सवाल भी आ चुका है NEET में। हाइपर कॉन्जुगेशन में दोनों तरह के इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हैं, both sigma and pi electrons. और इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट में, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट में हमारे पास complete, complete shifting of pi electrons है, मतलब किसी एक तरफ कंप्लीटली पाई इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो जाएंगे, दिस इज इलेक्ट्रोमेरिक। तो यहाँ पे कंप्लीट शिफ्टिंग हो रही है, ये इलेक्ट्रोमेरिक है, और क्योंकि कार्बन के ऊपर एंड में पॉजिटिव आ गया है तो this is positive electromeric effect, this is positive electromeric effect. Clear? Next, choose the most stable carbocation among the following. देखो पहला वाला बेंजाइल है, दूसरा वाला 3 डिग्री है, देन इट इज 2 डिग्री, नहीं 1 डिग्री है ये तो 1 degree, then it is 2 degree. तो बेटा हमें पता है कि ऑर्डर क्या है, जल्दी से रिकॉल कर दो ऑर्डर कार्बोकेटायन का।
कार्बोकेटाइन के केस में three degree, benzyl, allyl two degree and one degree. तो मोस्ट स्टेबल इज थ्री डिग्री। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कार्बोकेटाइन का ये स्टेबिलिटी का ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी बच्चे क्या करते हैं, बेंजाइल को थ्री डिग्री से पहले डाल देते हैं। आप, आप लोग ऐसा नहीं करोगे। Next, the correct order of increasing acidity for the following compounds. तो ये O H, O H, C O H, C O H. पहले मुझे अच्छा एक जवाब दो, एक बात का जवाब दो। एसिडिक ऑर्डर आपने पढ़ा है, जितने लोगों ने नहीं पढ़ा है कंसेप्ट ऑफ द डे पढ़ा हुआ है चैनल पर, acidic and basic strength, go and watch, उसमें आपको अच्छे से समझ में आएगा एसिडिक ऑर्डर। तो सी ओ एच ज़्यादा एसिडिक होगा या फिनॉल ज़्यादा एसिडिक होगा, पहले तो इस बात का जवाब दे दो। सी ओ एच का नाम ही कार्बोक्सिलिक एसिड है और फिनॉल एक अल्कोहल है, तो ऑब्वियसली कार्बोक्सिलिक एसिड ज़्यादा एसिडिक होगा अल्कोहल से, क्योंकि सी ओ एच में यहाँ रेजोनेंस है बेटा। अगर आप इस H प्लस को हटा दोगे, माइनस चार्ज आएगा, तो यहाँ रेजोनेंस है, that is why C O H is more stable than phenol. चलो, तो सी ओ एच वाले ज़्यादा स्टेबल होंगे एज कंपेयर टू फिनॉल वाले। ये हमने एक इंडिया, ये हमने एक बाउंड्री क्रिएट कर दी सी ओ एच एंड फिनॉल। अब देखो ये इफेक्ट लगा रहा है बेटा प्लस एच या प्लस आई, और प्लस एच और प्लस आई एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करते हैं। तो अगर मैं आपसे बोलूं थर्ड या फोर्थ ज्यादा एसिडिक कौन, तो आपका आंसर आएगा थर्ड, क्योंकि फोर्थ में एसिडिक स्ट्रेंथ कम हो रही है प्लस एच या प्लस आई की वजह से। अब ओ एच की बात कर लेते हैं, ओ एच और ओ एच, बेटा क्लोरीन लगाता है माइनस आई और माइनस आई एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ाता है, तो फर्स्ट और सेकेंड में व्हेन वी कंपेयर तो second is more acidic than one. हो गया, हो गया, ऑर्डर आ गया। तो third fourth second and third fourth second and one, option number A, option number first. So this is the acidic strength order. Next, the following carbocation rearranges to, ये जो कार्बोकेटाइन है हमारे पास दिस वन, ये रीअरेंज होके क्या बनाएगा? देखो भाई रीअरेंज तो ये बहुत जोर से होना चाहता है क्योंकि ये वन डिग्री का है, जाएगा तो ये थ्री डिग्री पे, लेकिन कोई हाइड्रोजन अवेलेबल नहीं है शिफ्टिंग के लिए, तो ये मिथाइल की शिफ्टिंग करेगा, तो ये कुछ इस तरह का बन जाएगा, थ्री डिग्री पे जाएगा बेटा, but by the shifting of methyl, by the shifting of methyl. तो कौन सा answer? First is not correct, second is not correct, third is correct, fourth is not correct. तो थर्ड इज करेक्ट। अच्छा थर्ड में भी कुछ गड़बड़ है, थर्ड में भी शिफ्ट कहाँ किया कार्बोकेटायन को? ना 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 ना, थर्ड में भी कार्बोकेटायन को हमने शिफ्ट कहाँ किया? थ्री डिग्री पे। तो थर्ड भी गड़बड़ है, फर्स्ट गड़बड़ है, सेकंड गड़बड़ है, फोर्थ गड़बड़ है, वो तो सेम है। थर्ड में पता है क्या गड़बड़ है? थर्ड में आपको कार्बोकेटायन यहाँ बनाना है और हाइड्रोजन यहाँ लगाना है, तो then third is correct. Next, which is the least stable carb anion? सबसे कम स्टेबल कार्ब एनायन कौन सा है? देखो पहला वाला कौन सा है? R C H double bond C minus, दूसरा माइनस, तीसरा ये R two C double bond C minus H, चौथा आर थ्री, आर थ्री कैसे आ जाएगा डबल बॉन्ड पे? अरे यार क्वेश्चन बहुत गलत है इसमें, ये क्वेश्चन गलत है। आगे चलते हैं। What is the geometry of methyl free radical? Methyl free radical देखो, methyl free radical, methyl free radical एक सिंगल इलेक्ट्रॉन है जो कि लोन पेयर नहीं है। अगर ये लोन पेयर नहीं है तो केवल तीन सिग्मा बॉन्ड्स हमारे काउंट होंगे, और अगर केवल तीन सिग्मा बॉन्ड्स काउंट होंगे तो बेटा sp2 हाइब्रिडाइजेशन होगा लाइक दिस, लाइक दिस, ठीक है। तो sp2 hybridization and it is, it is methyl free radical है ना, sp2 hybridization and it is trigonal planar. Methyl free radical is trigonal planar, methyl free radical is trigonal planar, ठीक। Next, tertiary carbonium ions are generally formed more easily than primary carbonium ions. Tertiary carbonium ion generally जल्दी बनेंगे प्राइमरी से, बिल्कुल, क्योंकि टर्शरी ज़्यादा स्टेबल है वन डिग्री से। Hyper conjugation as well inductive effect of additional alkyl group stabilizes tertiary carbonium ion, ये भी सही है और ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। कोई आपसे पूछता है क्यों थ्री डिग्री जल्दी बन रहा है, तो आप बोलोगे क्योंकि हाइपर कॉन्जुगेशन और प्लस आई इफेक्ट से उसको स्टेबिलिटी मिल रही है। तो both statement one and statement two are true and statement two is the correct explanation of statement one. Clear? Next, hydride ion is an, बेटा हाइड्राइड आयन क्या होता है? H minus. तो हाइड्राइड आयन क्या है? माइनस चार्ज है इसके ऊपर, so this is a nucleophile. Choose the series which contain only one electrophile. ऐसा हमें ऑप्शन चाहिए जिसमें एक ही इलेक्ट्रोफाइल हो, तो आर ओ एच तो न्यूक्लियोफाइल है, C R positive, C positive नहीं, सी आर पॉजिटिव, और ये N H three, N H three भी न्यूक्लियोफाइल है। बी एफ थ्री एक इलेक्ट्रोफाइल है, बट एस ओ थ्री भी इलेक्ट्रोफाइल है सल्फोनेशन रिएक्शन में, और एन ओ प्लस भी इलेक्ट्रोफाइल है। एच टू ओ एक न्यूक्लियोफाइल है, आर टू एन माइनस एक न्यूक्लियोफाइल है, और H three O positive electrophile नहीं होता, ठीक है। A L C L three एक इलेक्ट्रोफाइल है, आर एन एच टू एक न्यूक्लियोफाइल है, और पी सी एल थ्री भी लोन पेयर की वजह से एक न्यूक्लियोफाइल है। तो option number four is the correct, क्योंकि इसमें एक इलेक्ट्रोफाइल है केवल। Next, which one is the most acidic? ये इंपॉर्टेंट सवाल है, इंपॉर्टेंट लिख देना पहले तो इस पे कि सबसे ज्यादा एसिडिक इनमें से कौन है। ये सब बेंजोइक एसिड के एग्जाम्पल्स हैं, और बेंजोइक एसिड में कभी भी अगर आप एसिडिक स्ट्रेंथ निकालोगे बेंजोइक एसिड की, तो वहां पर एक इफेक्ट लगता है जिसको कहते हैं ऑर्थो इफेक्ट। तो ऑर्थो इफेक्ट ये कहता है कि ऑर्थो सब्सटीट्यूटेड, अगर ऑर्थो पोजीशन पर कोई ग्रुप लगा हुआ है, ortho substituted benzoic acid, ortho substituted benzoic acid is highly acidic, is highly acidic. अगर ऑर्थो पोजीशन पर कोई ग्रुप लगा है, कोई सा भी ग्रुप हो, G can be, G can be plus M और माइनस एम, कोई फर्क नहीं पड़ता, प्लस एम ग्रुप हो या माइनस एम ग्रुप हो, अगर ऑर्थो पे लगा है तो वो ज्यादा एसिडिक होगा। तो सबसे ज्यादा जो यहाँ पर एसिडिक है that is ortho substituted benzoic acid, मतलब option number two. Next, choose the most basic one. देखो बेटा, बेसिक स्ट्रेंथ निकलती है tendency to donate the lone pair. Basic strength is directly proportional to tendency to donate the lone pair of electrons. जितना इजीली नाइट्रोजन अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को दे देगा उतना ज्यादा बेसिक स्ट्रेंथ होगा। तो यहाँ तो नाइट्रोजन आराम से लोन पेयर दे देगा, किसी ने नहीं रोका हुआ है, बट यहाँ नाइट्रोजन लोन पेयर नहीं देगा क्योंकि लोन पेयर रेजोनेंस में है। यहाँ पर भी बेटा दे सकता है इजीली, यहाँ बच्चे डबल बॉन्ड पे हैं लोन पेयर, तो उतना इजीली नहीं देगा। तो मोस्ट बेसिक कौन है इसमें बच्चे? मोस्ट बेसिक है यहाँ पर पहला, क्योंकि वो बहुत इजीली अपने लोन पेयर दे देगा। अच्छा, पहले और फोर्थ में मैंने पहले को क्यों सेलेक्ट कर लिया? क्योंकि जब आप फोर्थ को देखोगे ना, तो फोर्थ में आप देखना स्टेरिक क्राउडिंग बहुत है। फोर्थ में आप देखना लोन पेयर डोनेट हो कैसे, वहां तो स्टेरिक हिंड्रेंस बहुत ज्यादा है। तो first one is most basic. Which of the following will be least reactive in nucleophilic substitution? Nucleophilic substitution में लीस्ट रिएक्टिव कौन होगा? ध्यान दो, ध्यान दो, C H three, C H two, C H two, C L, ये हो गया मेरे पास वन डिग्री। न्यूक्लियोफाइल आएगा, क्लोरीन को रिप्लेस करेगा। C H three, C H three, C H three, C L. अच्छा, ये क्वेश्चन ना इनकम्प्लीट है, इनको बताना चाहिए कि न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन कौन सा वाला, मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि वन डिग्री थ्री डिग्री, एक वन एस एन टू होगा तो वन डिग्री मोस्ट रिएक्टिव है, एस एन वन होगा तो थ्री डिग्री मोस्ट रिएक्टिव है। चलो चेक करते हैं आगे के option. C H two double bond C H C H two C L, ये भी इजीली सब्सटीट्यूट हो जाएगा क्योंकि प्लस चार्ज रेजोनेंस से स्टेबल है। अच्छा, फोर्थ ऑप्शन नहीं होगा मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि फोर्थ ऑप्शन में क्या है, हाँ क्वेश्चन गलत नहीं है, ऑप्शन अच्छे बना दिए, ऑप्शन अच्छे बना दिए तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन में क्लोरीन का लोन पेयर बेटा रेजोनेंस में है, जिसकी वजह से क्लोरीन में डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, और जब भी कभी क्लोरीन में डबल बॉन्ड कैरेक्टर होगा बॉन्ड इजीली ब्रेक नहीं होगा, और अगर बॉन्ड इजीली ब्रेक नहीं हुआ तो सब्सटीट्यूशन डिफिकल्ट हो जाएगा। So option number fourth is correct. Fourth में हमारा न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन आसानी से नहीं होता है। The following reaction is an example of, बेटा अल्कोहलिक के ओ एच तो मैंने तुम लोगों को अलग से स्पेसिफिकली बताया हुआ है कि ये कराता है एलिमिनेशन। दो रिएजेंट हैं जो रट लो, एक है एक्वस के ओ एच जो हमेशा आपको सब्सटीट्यूशन देता है, और एक है मेरे पास अल्कोहलिक के ओ एच जो बीटा एलिमिनेशन देता है। So beta elimination is correct answer. Next question, in mesomeric effect the delocalization of pi, अभी अभी सीखा था पाई इलेक्ट्रॉन्स का डीलोकलाइजेशन होता है रेजोनेंस में या मेसोमेरिक इफेक्ट में। Hyper conjugation involves overlap of the following orbitals, अभी सीखा हाइपर कॉन्जुगेशन में दोनों एस और पी, तो हाइपर कॉन्जुगेशन में एस बी पी बी, तो ओवरलैप नहीं समझ में आया मुझे, मतलब ओवरलैप तो एस भी हो सकता है पी भी पार्टिसिपेट कर सकता है, तो आप ऐसे कर सकते हो कि हाइपर कॉन्जुगेशन में ओवरलैप, ओवरलैप तो यार पाई बॉन्ड में भी हो सकता है, सिग्मा में भी हो सकता है। हाइपर कॉन्जुगेशन में क्या करें, मतलब ओवरलैप, क्योंकि दोनों तरह के इलेक्ट्रॉन यहाँ पे इन्वॉल्व है, लेकिन ओवरलैप में इन्वॉल्व नहीं है। हाइपर कॉन्जुगेशन इन्वॉल्व्स, ऐसे कर दो, द फॉलोइंग इलेक्ट्रॉन्स, किस तरह के इलेक्ट्रॉन्स को हाइपर कॉन्जुगेशन इन्वॉल्व करता है, तो एस और पी बोथ।
Which one of the following is necessary for an electrophilic reagent? एक इलेक्ट्रोफिलिक अगर रिएजेंट है तो उसके पास या तो पॉजिटिव चार्ज या वैकेंट ऑर्बिटल, और वैकेंट ऑर्बिटल पॉजिटिव चार्ज भी वैकेंट ऑर्बिटल ही है एक्चुअली, तो वैकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए। An orbital containing one electron, an orbital containing two electron, all completely नहीं। अगर इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट है तो वैकेंट ऑर्बिटल का होना कंपलसरी है। Next, which one of the following species do not exert a resonance effect? कौन सी स्पीशीज है जो रेजोनेंस इफेक्ट शो नहीं कर रही? Do not exert a resonance effect. C six H five O H, phenol, phenol में तो रेजोनेंस है बेटा। क्लोरीन रेजोनेंस है बेटा लोन पेयर की वजह से। एन एच टू रेजोनेंस है बेटा लोन पेयर की वजह से। N positive H H H बेटा रेजोनेंस नहीं है क्योंकि ये नाइट्रोजन के ऑलरेडी चार बॉन्ड है, क्योंकि ये नाइट्रोजन के ऑलरेडी चार बॉन्ड है, पांचवा नहीं बन सकता, तो रेजोनेंस नहीं है किसमें? ऑप्शन नंबर फोर में। The reaction C six H six मतलब बेंजीन की रिएक्शन किसके साथ? बी आर टू के साथ, ब्रोमीन के साथ। F E B R three, जैसे A L C L three होता है ना फ्रीडल क्राफ्ट में, वैसे ही F E B R three है, इलेक्ट्रोफिल, इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट है। इस रिएक्शन का नाम क्या है? इसमें क्या होता है बेटा, देखो B R two plus F E B R three मिलके बनाते हैं F E B R four negative और बी आर पॉजिटिव. तो ये एक इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हुआ और ये इलेक्ट्रोफाइल यहाँ जाके किसी हाइड्रोजन को सब्सटीट्यूट कर देगा। So this is an electrophilic substitution reaction. क्या है ये? Electrophilic substitution reaction. What is the correct stability order of following species? सारे कार्बोकेटायन है, तो ये कार्बोकेटायन मेरे पास कितने डिग्री का आ गया? थ्री। ये मेरे पास टू डिग्री, ये मेरे पास टू डिग्री, ये मेरे पास वन डिग्री। तो अब थ्री डिग्री तो है पहला वाला, लेकिन ऑक्सीजन लगा हुआ है, और ऑक्सीजन क्या जस्ट एडजेसेंट पे लगा हुआ है? हाँ, ऑक्सीजन जस्ट एडजेसेंट पे लगा हुआ है, और जस्ट एडजेसेंट पे जब भी कोई ऐसा एटम लग जाए जिसके पास लोन पेयर है तो वो बैक बॉन्डिंग से इसको स्टेबल कर देगा। So this is stabilised by back bonding. बाकी टू डिग्री है, यहाँ पे भी बैक बॉन्डिंग हो रही है, वेरी नाइस, ये भी बैक बॉन्डिंग स्टेबलाइज है। तो भाई सबसे पहले आएगा वन, वन के बाद आएगा थ्री, थ्री के बाद आपका टू डिग्री सेकेंड और सबसे लास्ट में फोर्थ वन डिग्री। तो option number four is the answer. समझ गए ना? तो बैक बॉन्डिंग जैसे ही हो जाए कार्बोकेटायन में, उसको सबसे आगे फेंक दिया करो, सबसे ज्यादा स्टेबल में।
Which one of the following order is correct regarding minus I? ये सवाल PYQ का है। अरे ऑप्शन सेम दे दिए क्या? अरे चलो PYQ में भी गड़बड़ थी। I think NEET 2016 में आया था और ये गलत था सवाल। Fluorine O R N R two is the correct answer. जब ये PYQ में आया था तो यहाँ NH2 और NH2 था, ठीक है, तो दोनों आंसर करेक्ट हो रहे थे। तो अभी fluorine O R N R two is the correct answer. आपको ऑर्डर याद है ना माइनस आई का, सीधा ऑर्डर से होगा ये सवाल। माइनस आई का ऑर्डर देख लो, nitro cyanide C H O C O H fluorine chlorine bromine iodine O R O H N R two N H two, ठीक है। तो फ्लोरीन सबसे ज्यादा, then O R then N R two. Chlorobenzene is ortho and para directing in electrophilic substitution reaction. The directive influence is explained by which of the following? देखो अगर आप क्लोरोबेंजीन बनाओगे तो वो प्लस एम लगाती है बेटा, प्लस एम ना, क्लोरीन का प्लस एम, क्योंकि वो लोन पेयर डोनेट करेगी और ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को बढ़ाएगी, ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाएगी। तो प्लस एम ऑफ क्लोरीन की वजह से ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होते हैं chlorobenzene. An example of electrophilic substitution reaction. Electrophilic substitution reaction कौन कौन सी है? नाइट्रेशन भी है, क्लोरिनेशन बेंजीन का है, मीथेन का नहीं। Formation of ethylene from ethyl glycol नहीं। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का जो एग्जांपल है that is nitration of benzene, क्योंकि बेंजीन के ऊपर इस हाइड्रोजन को रिप्लेस किया जाता है जब हम concentrated H two S O four plus H N O three से रिएक्शन कराते हैं। तो बेटा NO2 को, NO2 hydrogen को सब्सटीट्यूट करता है और जो इलेक्ट्रोफाइल इसमें इन्वॉल्व है that is NO2 positive. तो NO2 positive electrophile hydrogen को सब्सटीट्यूट करता है, तो this is an electrophilic substitution reaction. Next, ये एक कंपाउंड दिया हुआ है और एक दूसरा भी कंपाउंड है C two H five N double bond O, this C two H five O N double bond O. तो कह रहे हैं कि ये दोनों आपस में क्या है, किसकी पोजीशन चेंज हुई है? ऑक्सीजन की।
Are these functional isomers, are these tautomers, are these position isomers, are these metamers. देखो बेटा ये दोनों ना आपस में टॉटोमर्स होते हैं, लेकिन ये वाला टॉटोमर्स हमारे सिलेबस में नहीं है। इसे कहते हैं nitro and acyl. Nitro acyl tautomerization है और ये हमारे सिलेबस में नहीं है। NO2 O N O लगा हुआ है ना, NO2 O N O, तो नाइट्रो एसिल टॉटोमराइजेशन है कि आ, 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 नहीं, टॉटोमराइजेशन तब होता जब हाइड्रोजन ये वाला शिफ्ट हो जाता, अल्फा वाला, अल्फा वाला, अल्फा वाला हाइड्रोजन शिफ्ट होता तो टॉटोमर्स हो जाते। तो ये टॉटोमर्स नहीं है। फिर ये कहलाएगा, एक में लगा है नाइट्रो फंक्शनल ग्रुप और एक में लगा है O N O functional group, तो हम इसको देखो टॉटोमरिज्म भी फंक्शनल का ही स्पेशल केस है, ये नहीं बन रहा, तो हम इसको functional isomers on a safer side tick करेंगे। Isomerism shown by one butene cyclobutene, one butene cyclobutane करो वरना कोई भी आंसर नहीं आएगा। तो वन ब्यूटीन के साथ साइक्लोब्यूटेन पढ़ाया है मैंने आपको, रिंग चेन आइसोमर्स होंगे। Heterolytic fission of a carbon chlorine bond produce, अगर बेटा आप फिजन को हेट्रोलिटिक कर रहे हो, मतलब दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही तरफ शिफ्ट कर रहे हो, तो माइनस और प्लस, तो बेटा कार्बोकेटायन बनेगा, one cation and one anion बनेगा। Maximum minus I is shown by, अभी अभी आपको ऑर्डर सिखाया मैंने, नाइट्रो ग्रुप का माइनस आई बहुत ज्यादा है। Select the correct order of acidity of the carboxylic acids. कौन कौन से दिए हुए हैं? C L three C, C O O H, C H C L C L, C O O H and C L C H two C O O H. सही है ये, क्योंकि जितने ज़्यादा क्लोरीन लगाओगे, जितना ज़्यादा माइनस आई लगाओगे, उतना ज़्यादा आपका एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ेगा। तो पहला वाला तो सही है, ये तो करेक्ट है। दूसरा C H three C H two C O H, दूसरा वाला चेक करते हैं। फिर क्या है मेरे पास, C H three C H C H three C O O H और एक टर्शरी। बेटा ये गलत है, क्योंकि जितना आप बल्कि ग्रुप लगाते जाओगे उतना आपका प्लस आई इफेक्ट बढ़ता जाएगा। ये प्लस आई है, बट ये प्लस आई और भी ज़्यादा है और ये प्लस आई और भी ज़्यादा है, तो बेटा सबसे ज़्यादा एसिडिक आपका पहला वाला होगा। अरे अच्छा, ऑर्डर सही दिया हुआ है, क्योंकि जितना प्लस आई कम है उतना एसिडिक है, तो ये भी सही है। तीसरे में फ्लोरीन एफ टू एफ और सी एल, ये भी करेक्ट है, जितने ज़्यादा फ्लोरीन उतना माइनस आई, तो first second and third all are correct order of Acidic order carboxylic acid का। Among the following the most stable free radical, चलो वही चेक करो। रेजोनेंस में कौन कौन है, रेजोनेंस वाले आ जाओ सबसे पहले। ये भी रेजोनेंस में है, ये भी है, ये भी है, ये, ये नहीं है, पहला वाला नहीं है, चलो कंपटीशन से बाहर, आउट। अब हमारे पास बचे हैं केवल तीन कैंडिडेट्स, तो उन तीन कैंडिडेट्स में रेजोनेंस के अलावा और क्या-क्या खूबियां हैं, इसमें तीन अल्फा हाइड्रोजन भी हैं, इसके पास जीरो अल्फा हाइड्रोजन, इसके पास छह अल्फा हाइड्रोजन, बस ये भी आउट, जीरो अल्फा हाइड्रोजन बाहर। अब बता दो तीन अल्फा हाइड्रोजन फ्री रेडिकल ज्यादा स्टेबल या छह? ऑब्वियसली छह अल्फा हाइड्रोजन, मतलब ऑप्शन नंबर फोर। आसान था ना सवाल, इस तरह के सवाल आने के चांसेस बहुत ज्यादा है NEET में। Lassaigne test for nitrogen, sulphur, halogen, the organic compound is fused with, बेटा बिल्कुल अच्छे से रट लो कि इस टेस्ट में ऑर्गेनिक कंपाउंड को सोडियम के साथ फ्यूज किया जाता है। Blood red colour is produced when FeCl3 solution is acid to added to acidified Lassaigne solution, it indicates the presence of, देखो ब्लड रेड कलर हमारा तब आता है जब nitrogen and sulphur both are present. अगर किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड में नाइट्रोजन और सल्फर दोनों प्रेजेंट हैं तो ब्लड रेड कलर आता है। अगर ओनली नाइट्रोजन प्रेजेंट है तो बेटा प्रशियन ब्लू कलर आता है, प्रशियन ब्लू कलर आता है अगर ओनली नाइट्रोजन है। अगर दोनों है तो blood red colour. So this was the all possible questions from GOC. तो बहुत अच्छे से आप लोगों ने मेरे साथ में सेशन कंप्लीट किया। So all the very best कि अब आप GOC करते रहोगे। देखो GOC is all about practice, मतलब GOC आप रट नहीं सकते हो, GOC आप नोट्स आप रिवाइज करो बार बार, that is important, but GOC is all about practice. मतलब जब तक आप बहुत सारे सवाल, कम से कम 200 सवाल आप लोग इसके लगाओ, और इसमें अगर आपको मेरी हेल्प चाहिए तो मुझे बता दो, कम से कम 200 क्वेश्चंस लगाओ बेटा इसके GOC के। जब आप 200 सवाल इसके लगाओगे तब जाके आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ हम स्टेबिलिटी निकाल पा रहे हैं। तो 200 question is the GOC is your homework, आप करोगे और मुझे बताओगे कि आपने 200 सवाल GOC का सॉल्व किया या नहीं, और उसमें से कितना करेक्ट हुआ। This is the task for you now. बहुत सारे मैंने करा दिए, PYQ भी करा दिए, आपका टास्क है कि आप कम से कम 200 GOC लगाओगे तब जाके आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। ऐसा चैप्टर है ये, इट्स ऑल अबाउट प्रैक्टिस। तो Telegram Channel ज्वाइन कर लेना, एनोटेशंस आपको मिल जाएंगे। Take care everyone, see you in the next session. तब तक के लिए बाय बाय।